Tesla का नाम तो आपने सुना ही होगा। विश्व की सबसे बड़ी ई व्हीकल बनाने वाली कंपनी Tesla के मालिक Elon Musk है और musk विश्व के सबसे अमीर बिजनेसमैन भी है। musk वर्तमान में छह फैक्ट्रियों में अपनी कारों का उत्पादन कर रहे हैं, जो अमेरिका, जर्मनी, चीन तथा मैक्सिको में स्थापित है। वे पूरी दुनिया में अपनी कारें बेचते हैं, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाले देश भारत में एक भी Tesla कार बेचने का स्टोर नहीं खोल पाए हैं। इस बात का दर्द उनके दिल में जरूर होगा। elon का मन तो बहुत करता है कि वे भी भारत में अपनी गाड़ियों को बेचे और खूब सारे पैसे कमाए, लेकिन उनके लिए रास्ते में अंगद के पैर के समान नरेंद्र modi का सबसे बड़ा सपना make in India खड़ा हो गया है। और musk को बोला गया कि भारत में अपनी कारें बेचनी है तो उसका निर्माण भारत में ही करना पड़ेगा। लेकिन Elon Musk ने दूसरा रास्ता निकालने की कोशिश की और 2016 में अपनी Tesla की मॉडल 3 कारों को भारत में ऑनलाइन बेचना शुरू कर दिया। कुछ करोड़पति बिजनेसमैन ने इस कार को एक हजार डॉलर में तुरंत प्री बुक जरूर करा लिया। एसआर ग्रुप के मालिक शशि रुइया को भारत में सबसे पहली Tesla कार प्राप्त करने का सुखद अनुभव प्राप्त हुआ। पेटीएम के फाउंडर विजय शेखर शर्मा, रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक मुकेश अंबानी, सुजियत अली, विशाल गोंडाल, महेश मूर्ति आदि बड़े उद्योगपतियों ने भी Tesla की मॉडल 3 को प्री बुक करवा लिया था। लेकिन Tesla अभी भी आम आदमी की पहुंच से बहुत दूर थी, क्योंकि भारत में इस गाड़ी को इंपोर्ट करने पर 100% टैक्स लगता है, जिससे इसकी भारत में कीमत दुगनी हो जाती है। इसका अर्थ यह हुआ कि जो गाड़ी अमेरिका में 50 लाख की होती है वह भारत में इंपोर्ट होकर 1 करोड़ रुपए की हो जाती है। लेकिन इतनी महंगी गाड़ी का भारत में बिकना बहुत मुश्किल था। तब Elon Musk ने भारत सरकार से बात करना शुरू किया, लेकिन जब बात नहीं बनी तो elon बौखला गए और मई 2017 में यह खबर छपवा दी कि भारत सरकार के कारण Elon Musk को Tesla का भारत में लॉन्च डीले करना पड़ रहा है। इसे देखकर भारत सरकार के कान खड़े हो गए और भारत समझ गया कि अब Elon Musk भारत की पूरी दुनिया में किरकिरी करना चाहता है। तो फिर भारत सरकार ने मई 2017 में इसका एक प्रॉपर जवाब make in India handle से ही दिया और पूरे विश्व को भारत का स्टैंड बता दिया। Elon Musk का यह हथकंडा भी काम ना आया तो बेबस होकर जून 2017 में भारत सरकार से बातचीत वापस शुरू की, लेकिन इस बार अपनी नीति बदलते हुए कारों के इंपोर्ट टैक्स में छूट देने हेतु बात की और भारत सरकार को मक्खन लगाते हुए कहा कि जब तक फैक्ट्री स्थापित नहीं हो जाती तब तक उन्हें इंपोर्ट टैक्स में टेम्परेरी छूट दी जाए।
लेकिन बात बनी नहीं, जिससे Tesla की भारत में एंट्री डीले होती गई। फिर मार्च 2019 में Elon Musk ने ट्वीट कर कहा था कि Tesla 2019 में नहीं तो 2020 में डेफिनेटली भारत में लॉन्च हो जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और बाद में अक्टूबर 2020 में musk ने फिर से एक ट्वीट करते हुए कहा कि भारत में Tesla को 2021 में लॉन्च कर दिया जाएगा तथा Tesla भारतीय सड़कों पर दौड़ने लगेगी। और इसके बाद जून 2021 में सबसे पहले Tesla का मॉडल 3 पुणे की सड़कों पर देखा गया। हालांकि तब इसे भारतीय सड़कों पर परीक्षण के लिए उतारा गया था। अब लोगों को उम्मीद होने लगी कि फाइनली Tesla की एंट्री भारत में हो ही जाएगी। लेकिन पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, क्योंकि Elon Musk अभी भी नहीं चाहते थे कि भारत में फैक्ट्री लगाई जाए और अब वे वापस ये प्रयास करने लग गए कि किसी भी तरह से भारत सरकार इंपोर्ट ड्यूटी में उन्हें विशेष छूट प्रदान करे। और जब जुलाई 2021 में उनसे ट्विटर पर पूछा गया कि आप भारत में Tesla कब लॉन्च कर रहे हैं, तो musk ने छक्का लगाने की कोशिश करते हुए रिप्लाई किया कि हम Tesla भारत में लॉन्च करना तो चाहते हैं, किंतु यहाँ इंपोर्ट ड्यूटी विश्व में सबसे ज़्यादा है एवं भारत में इंपोर्ट के मामले में इलेक्ट्रिक गाड़ियों को पेट्रोल और डीजल की गाड़ियों के समान ही ट्रीट किया जा रहा है। साथ ही उन्होंने कहा कि टेम्परेरी टैरिफ रिलीफ मिलने की संभावना है। फिर और थोड़ा मलाई लगाकर कहा कि यदि हम आयातित वाहनों के साथ भारत में सफल होते हैं तो फिर भारत में फैक्ट्री लगाने की संभावना बढ़ जाती है। हालांकि अगस्त 2021 में यह भी खबरें आने लगी थी कि Tesla के दबाव में आकर सरकार ईवी के इंपोर्ट टैक्स पर 40% की छूट दे सकती है, लेकिन यह सब अफवाह ही निकली। उन्हीं दिनों में ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर nitin gadkari ने सीएनएन को एक इंटरव्यू में स्पष्ट रूप से कह दिया कि Tesla का भारत में स्वागत है, लेकिन Tesla गाड़ियों का निर्माण चीन में करे और उन्हें बेचे भारत में, यह बात पचती नहीं है।
But suppose you want to manufacture in China and sell in India, it cannot be a good proposition for India. Our request to him is, come to India and manufacture here. We will support him.
Bharat की यह बात सुनकर तो जैसे Elon भाई साहब का मन ही उखड़ गया, उन्हें बिजली के करंट जैसा झटका लगा। इसी बौखलाहट में मई 2022 में musk ने कहा कि हम उस स्थान पर कोई फैक्ट्री नहीं लगाएंगे जहां पर पहले Tesla कार को बेचने तथा सर्विसिंग की परमिशन नहीं दी जाती है। हालांकि पिछले वर्ष ही Tesla ने मनोज खुराना को हायर कर यह काम सौंपा कि Tesla की भारत में एंट्री किस प्रकार हो सकती है।
हालांकि 2003 में शुरू होने से लेकर आज विश्व की सबसे बड़ी ई व्हीकल कंपनी बनने वाली Tesla को भारत में बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी दिख रही थी। इस कारण भारत में फैक्ट्री लगाने की बात को ना तो निगल पा रही थी और ना ही उगल पा रही थी। लेकिन आखिरकार Elon Musk को दृढ़ निश्चयी नरेंद्र modi के make in India के सामने अपने सारे हथियार डालने ही पड़े। पहले तो अप्रैल 2023 में उन्होंने ट्विटर पर नरेंद्र modi को फॉलो करना शुरू किया और हाल ही में अमेरिका में नरेंद्र modi से बात करने के बाद उन्हें कहना ही पड़ा कि modi सच्चे देशभक्त है और वे स्वयं modi के बहुत बड़े फैन हैं, और घोषणा की कि अगले वर्ष Elon Musk इन्वेस्टमेंट के लिए भारत आएंगे और हो सकता है कि Tesla की सातवीं फैक्ट्री भारत में शुरू हो जाए। और प्यारे साथियों, इस प्रकार Tesla के भारत आने का सफर समाप्त होता है। फैक्ट्स पसंद आए तो अपने साथियों को शेयर जरूर करें और चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।